नागरिकता कानून का विरोध करने के नाम पर प्रदर्शन कैसे उपद्रवियों के चंगुल में फंस गया है, उसकी एक जीती जागती तस्वीर दिल्ली के सीमापुरी से सामने आई है। जुमे की नमाज के बाद इकट्ठा भीड़ ने यहां एक IPS अधिकारी पर पत्थर बरसाए और उसे खदेड़ा था। अब इस घटना का वीडियो सामने आया है जो विरोध के नाम पर दंगा करने वालों को बेनकाब कर रहा है।
ये 20 दिसंबर के दिल्ली के सीमापुरी इलाके की तस्वीर है। प्रदर्शन के नाम पर भीड़ पुलिस वालों के खून के किस तरह प्यासी है, ये इस तस्वीर से साफ हो जाता है। पत्थर बरसाती भीड़ पुलिस वालों को खदेड़ रही है। पुलिस टीम की अगुवाई कर रहे IPS अधिकारी और शाहदरा जिले के एडिशनल डीसीपी rohit rajveer singh भी उग्र भीड़ से जान बचाने के लिए भाग रहे हैं। उनके साथ उनका स्टाफ भी भाग रहा है। अचानक उनके पैर लड़खड़ाए और वो जमीन पर गिर जाते हैं। जमीन पर गिरते ही भीड़ में शामिल कुछ लोग भीड़ को रोकने की कोशिश करते हैं। इस बीच रोहित को उठकर फिर से भागने का मौका मिल जाता है। वो उठते हैं और बेतहाशा भागकर अपनी जान बचाते हैं। यहां से भागकर वो सीलमपुर पहुंचते हैं, जहां आज तक की टीम की नजर उन पर पड़ती है। ये देखिए, जब rohit rajveer singh भीड़ से जान बचाकर सीलमपुर पहुंचे तो उनकी हालत कैसी थी। उनकी आंख के नीचे चोट लगी थी, सिर से भी खून बह रहा था। इलाके के डीसीपी ने उन्हें मेडिकल जांच की सलाह दी। वहीं रोहित ने बताया कि उन्हें चोट कैसे लगी।
थोड़ा सा ओल्ड सीमापुरी की साइड पे थोड़ा पथराव हो गया था।
अच्छा सर, और तो नहीं किसी को चोट लगी?
तो वहाँ कुछ शॉट्स भी फायर हुए।
आपको कहीं और ज्यादा गंभीर चोट तो नहीं लगी?
नहीं, हमारे साथ थे अभी 7-10 मेरे साथ ही थे।
हाँ हाँ,
डिफरेंट डिफरेंट उनको भी थोड़ी बहुत चोट आई है।
ठीक।
We'll see to it, no problem, it's a part of the job.
20 दिसंबर की इस घटना का वीडियो अब सामने आया है। इस वीडियो में ये देखा जा सकता है कि कैसे विरोध के नाम पर यह भीड़ दंगाइयों जैसा सलूक कर रही है। एक युवा IPS अधिकारी जो शांति व्यवस्था के लिए अपनी टीम के साथ उनके बीच जाता है, वही भीड़ उसकी जान लेने पर तुल जाती है। गनीमत रही कि एडिशनल डीसीपी rohit rajveer singh बच निकले, वरना भीड़ क्या कर बैठती, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने अभी तक 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। ये सभी लोग गाजियाबाद के रहने वाले हैं। देखिए, जिस दिन की घटना है उस दिन सीलमपुर में कितनी बड़ी तादाद में भीड़ इकट्ठा होकर नारेबाजी कर रही थी। बैरिकेड के उस पार जहां तक नजर जाती है लोग ही लोग दिख रहे थे। वहीं बैरिकेड के इस तरफ कुछ पुलिस वाले ड्यूटी पर तैनात थे। जब ये भीड़ बेकाबू होती है तभी पुलिस वालों को कार्रवाई करने की जरूरत पड़ती है, वरना ये भीड़ किसी की भी जान लेने पर उतारू हो जाती है। चिराग गोठी के साथ पुनीत शर्मा, दिल्ली, आज तक।